आज हम बनाने जा रहे हैं एकदम मिनी Panir Pocket Paratha, एकदम करारा और टेस्टी बन के रेडी होगा ना। आप लोग तो देखेंगे तो बनाए बिना रह नहीं पाएंगे, ज़रूर से आप बनाएंगे। देखिए हम कितना अच्छा टेस्टी और खस्तेदार हमारा पराठा बन के रेडी हुआ है। तो फिर चलिए बनाने का प्रोसेस शुरू करते हैं। हम ये चार कप ना मैदा ले लिए हैं। इसको चार कप मैदा में ना हम लोग आधा चम्मच नमक डालेंगे। हम लोग नमक बस अपना टेस्ट का अकॉर्डिंग ही डालेंगे। नमक डाल लिए हैं। अब हम इसमें चिली फ्लेक्स डाल देंगे, आधा चम्मच से भी कम ही है, ज़्यादा नहीं है। और हम भर के एक चम्मच ओरिगानो डालेंगे और इसमें ना हम कुकिंग ऑयल ले लेंगे, बस दो चम्मच के अंदाज से हम लोग कुकिंग ऑयल ले लेंगे। इसको अच्छी तरह से हम ये मिला लेंगे अपने मैदे को। आप लोग चाहिए ना तो आटा का भी बना सकते हैं, आटा का भी बहुत अच्छा होगा। देखिए हमने अच्छे से मिला लिया है। इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ना इसको सॉफ्ट डो लगाएंगे। हमारा डो ना ज़्यादा टाइट भी नहीं रहेगा और ज़्यादा गीला भी नहीं रहेगा। हम इतना अच्छा से इसको डो लगाएंगे, एकदम मुलायम डो लगा के तैयार करेंगे। देखिए हमारा डो लग गया है। अब इसको रेस्ट के लिए ना दस मिनट के लिए रख देते हैं। चलिए हम लोग अपना पनीर को अपना काम कर लेते हैं। देखिए हमने चार टुकड़ा पनीर का लिया है। इसको हाथों से ना थोड़ा मोटा मोटा मैश कर लेंगे। जैसे कीमा होता है ना थोड़ा मोटा मोटा चिकन का, वैसे ही हम लोग इसको थोड़ा मोटा ही मैश किए हैं। अब इसमें भी हम लोग थोड़ा सा चिली फ्लेक्स आधा चम्मच डाल देंगे। हमने ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हमने आटा में भी डाला हुआ है ना, इसलिए। लेकिन ओरिगानो हम भर के एक चम्मच ही डालेंगे, वो कम नहीं करेंगे। और हमें आधा चम्मच नमक डाल लेंगे। और इसमें देखिए हम लोग प्याज और शिमला मिर्चा काट के रखा है ना, इसमें एक छोटा सा प्याज है और आधा शिमला मिर्चा है, वो हम डाल लेंगे। और इसको अच्छी तरह से हम लोग मिला लेंगे, अच्छे से तरह सब तरह से हम लोग मिला लेंगे। देखिए इसमें जीरा और काली मिर्च का पाउडर भी है, इसमें आधा चम्मच ये भी ले लेंगे और अच्छा से हम इसको मिला दिए हैं। देखिए हम ये इसको रख दे रहे हैं। फिर चलिए अपने आटे के प्रोसेस की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा आटा अच्छा से हो सेट हो गया है। देखिए कितना अच्छा हमारा पंच हो रहा है ना, एकदम मुलायम हमारा आटा हो गया है। चलिए हम इसको पेड़े पूड़ी के साइज से ना पेड़े बना लेते हैं अच्छे से। देखिए हमने एक पेड़े ऐसी इसी साइज़ का हम लोग पेड़े बनाएंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं बनाएंगे। इसी साइज़ से हम अपने सारे आटों को ना ऐसे ही पेड़े में बन, बना लेंगे। देखिए हमने बना लिया है। अब इसको चलिए हम आपको बेल के दिखाते हैं। इसमें सूखा आटा के हेल्प से ना हम लोग बेलेंगे, घी के हेल्प से नहीं बेलेंगे। इसमें सूखा आटा के हेल्प से ही बेलेंगे, क्योंकि हम क्या पुड़िया है ना, हमको बहुत ही बारीक बेलना है, मोटा मोटा नहीं बेलना है, बहुत बारीक रहेगा। देखिए हम आपको बेल के दिखा दे रहे हैं ना, आपको पता चल जाएगा। देखिए हमारा पूड़ी कितना बारीक हुआ, हमारा हमारा अंदर से ना हाथ मेरा झलक रहा है। इतना हम लोग बारीक अपने पूड़ियों को बेलेंगे अच्छे से अच्छी तरह से। और ऐसे ही ना एक तो आपको बेल के दिखा दिया, वैसे अपने सारे पूड़ियों को हम लोग अपने बेल लेंगे। देखिए हमने सारे पूरी पूरियों को अपने बना लिया है। हमारा इतना सारा पूरी हुआ है। और एक ठो नीचे रोटी को रख लेंगे और इसमें हमको अपने पनीर का जो स्टफिंग रखे थे ना, इसको इसमें हम डाल देंगे। और इस, इसको हमको स्क्वायर का शेप देना है ना, तो हम स्क्वायर का शेप अपने हाथों से इसको अपने पनीर को भी अंदर से कर लेंगे, ताकि हमको शेप देने में कोई इधर उधर हमारा पनीर ना जाए, एक ही जगह पर रहे।
और इसको ना देखिए हम लोग कैसे मोड़ रहे हैं, इसको पराठा का शेप दे रहे हैं अच्छे से। हमारा मिनी पॉकेट पॉकेट पराठा है ना, तो हम उसी का शेप देंगे और अच्छा से। और ये जो डिश है ना, ये हमारे बच्चे टिफ़िन में भी बहुत मज़े से खाएंगे, हम लोग भी चाय के साथ और सॉस के साथ भी बहुत अच्छे से मज़े लेके खा सकते हैं। और देखिए हमारा दूसरा जो कॉर्नर साइड है ना, इसको हम लोग पानी से चिपकाएंगे। पहला तो नहीं चिपकाएंगे, कोई ज़रूरी नहीं, लेकिन दूसरा जो कॉर्नर साइड हमारा है ना, उसको हम पानी से चिपका लेंगे, सील कर लेंगे, ताकि इसमें इसका अंदर हमारा तेल ना जाए और स्टफिंग भी बाहर ना आए। एकदम पूरा बिल्कुल सील हो चुका है। ऐसे ही हमने सारे अपने मिनी पराठों को देखिए ऐसे ही बना लिया है। अब चलिए अब तेल तेल गरम करते हैं। देखिए हमारा तेल मीडियम गरम हो चुका है, खूब हाई गरम नहीं है हमारा तेल, मीडियम गरम ही रहेगा। खूब हाई करेंगे ना फिर हमारा ये खस्तादार नहीं बनेगा हमारा ये मिनी पराठा, इसलिए हम इसको मीडियम गरम ही करके इसमें डाल रहे हैं। देखिए हमारा बबल्स कितना किस किस ये में उग रहा है ना, ऐसा ही बबल हमको चाहिए, खूब ज़्यादा बबल नहीं डालते डालते नहीं होना चाहिए। और इसको हम लोग आपको पलट देखिए धीरे धीरे हमारा लाल होगा, ब्राउन होगा, एकदम डालते डालते हमारा ब्राउन हो जाएगा ऐसा नहीं, एकदम हम लोग मीडियम लो फर मीडियम फ्लेम पर ही इसको हम लोग तलेंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं तलेंगे। देखिए हमने पलट दिया है, अभी हमको ऐसा नहीं चाहिए, बिल्कुल भी ब्राउन चाहिए हमारा, तब हमारा खस्तेदार पराठा बन के तैयार होगा। देखिए हमारा कितना अच्छा ब्राउन हो गया है ना। अब हम इसको निकाल ले रहे हैं, हमारा तो हमारा एकदम परफेक्ट पराठा बन के रेडी हुआ है। चलिए हम इसको निकाल ले रहे हैं और आपको दिखा रहे हैं कि हमारा कितना अच्छा बन के पराठा तैयार हुआ है। देखिए और इसको ना बहुत ही आप लोग बनाए बिना रह नहीं पाएंगे, इतना अच्छा हमारा हुआ है। और देखिए हमारा बहुत ही करारा और खस्तेदार बन के हमारा पराठा रेडी हुआ है। आप आप लोग इसको चाय के साथ सर्व करिए शाम को, ये बहुत अच्छा हमारा डिश है। और इसको चाहे सॉस के साथ लीजिए, मायोनीज के साथ लीजिए, ये हर चीज़ के साथ बहुत ही मैच होने वाला है। देखिए हम आपको तोड़ के कितना अच्छा हमारा बन के रेडी हुआ है। हमारा चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करिए, हमारा रेसिपी अच्छा लगे तो कमेंट भी करिए।